नमस्कार बच्चों, जीवन मूल्य कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा दो का पाठ नंबर एक पढ़ेंगे, जिसका नाम है सबसे सुखी कौन। क्या नाम बच्चों? सबसे सुखी कौन। आइए पढ़ना आरंभ करते हैं। अध्यापक महोदय ने कक्षा में बच्चों से प्रश्न किया, बच्चों, इस संसार में सबसे सुखी कौन है? बच्चों ने कुछ देर सोचा और फिर एक एक करके अपने हाथ उठाने आरंभ कर दिए और बारी बारी से अध्यापक महोदय के प्रश्न का उत्तर दिया। तो बच्चों, कक्षा के अंदर जो अध्यापक महोदय थे उन्होंने बच्चों से एक प्रश्न किया कि बच्चों, इस संसार में सबसे सुखी कौन? उस प्रश्न का उत्तर देने के लिए सभी बच्चों ने अपने हाथ उठाए। तो बच्चे अपना अपना उत्तर कैसे देते हैं? कमल, तो कमल नाम का बच्चा क्या उत्तर देता है? सर, जिसके पास बहुत सारा धन है वही सबसे सुखी है। तो कमल ने क्या उत्तर दिया बच्चों? कि जिसके पास सबसे ज्यादा धन है वही सबसे सुखी है। अजय, अब अजय क्या उत्तर देता है? गुरुजी, जिसके पास ढेर सारी जमीन जायदाद है वही सबसे सुखी है। दूसरा बच्चा क्या कहता है? जिसके पास बहुत सारी जमीन और जायदाद है वह ही सबसे सुखी है। संगीता, संगीता क्या कहती है? जो अच्छे पद पर है वही सबसे सुखी है। विनीता, विनीता ने क्या कहा? जिसकी संतान आज्ञाकारी है वह सबसे सुखी है। अब बच्चों, कक्षा के अंदर चार बच्चों ने अलग-अलग उत्तर दिए। अध्यापक महोदय क्या कहते हैं आप? अध्यापक महोदय बोले, बच्चों, हो सकता है आप सबके उत्तर भी किसी हद तक ठीक हों, परंतु इनमें सबसे सही उत्तर कोई नहीं है। अध्यापक ने सभी बच्चों के उत्तर सुने और कहा, आपके उत्तर सही हो सकते हैं, लेकिन आप सबने जो उत्तर दिए हैं उनमें से कोई भी उत्तर बिल्कुल सही नहीं है। तो आप बताइए सर, सबसे सुखी कौन होता है? पंकज ने आग्रह किया। आग्रह का मतलब उनसे पूछा।
अध्यापक महोदय ने बच्चों को दो चित्र दिखाए, जिनमें एक स्वस्थ बालक का था जो पैदल ही विद्यालय जा रहा था तथा दूसरा एक अत्यंत दुर्बल आंखों पर चश्मा चढ़े हुए बालक का था जो कार में विद्यालय जा रहा था। उसके चेहरे पर न तो हंसी थी और न ही प्रसन्नता। दोनों बालकों के चित्र देखकर बताओ कि इनमें कौन सा प्रसन्न तथा दुखी दिखाई देता है, अध्यापक ने पूछा। तो बच्चों, फिर अध्यापक ने उनको दो चित्र दिखाए। उन दोनों चित्र में पूछा, आप बताइए चित्रों को देखकर कि कौन सा बालक सुखी है। पैदल चलने वाला बालक अधिक प्रसन्न दिखाई दे रहा है सर, बच्चों ने एक स्वर में कहा, यानी एक आवाज में। आपने बिल्कुल ठीक पहचाना है, परंतु जो बच्चा पैदल school जा रहा है वह तो साधारण परिवार का है, जबकि कार में school जाने वाला बालक एक सेठ का पुत्र है, जिसके पास अपार धन दौलत, नौकर चाकर आदि हैं। जानते हो, इतना सब कुछ होने पर भी वह उदास और दुखी क्यों दिखाई दे रहा है? उसके पास स्वस्थ रूपी धन नहीं है। अध्यापक ने बच्चों को समझाते हुए बताया कि जो बच्चा कार में जा रहा है वो प्रसन्न नहीं है, वो दुखी है। क्यों दुखी है? क्योंकि उसका स्वास्थ्य सही नहीं है। बच्चों, जिसके पास अच्छा स्वास्थ्य नहीं है वह सुखी नहीं हो सकता। जब कोई व्यक्ति स्वस्थ नहीं होता है तो उसका किसी भी काम में मन नहीं लगता है, वह चिड़चिड़ा हो जाता है, उसे न भूख लगती है न ठीक से नींद आती है, थोड़ा सा परिश्रम करने पर वह थक जाता है। ऐसा व्यक्ति न तो स्वयं खुश होता है और न ही दूसरों को खुश रख सकता है। इसके विपरीत जिसके पास स्वस्थ रूपी धन है, अब अध्यापक क्या कहते हैं, जिसके पास अच्छा स्वास्थ्य होता है वह सदैव प्रसन्न रहता है, उसका चेहरा खिला रहता है, उसे खूब भूख लगती है, अच्छी नींद आती है, हर काम में उसका मन लगता है और वह परिश्रम करने से घबराता नहीं है। ऐसा व्यक्ति निर्धन होकर भी धनी है। तो अध्यापक ने बच्चों को समझाया, जिसका स्वास्थ्य अच्छा होता है वह व्यक्ति ही सुखी होता है।
गुरुजी, हम स्वस्थ कैसे रह सकते हैं, कृपया हमें बताइए, बच्चों ने प्रश्न किया। और जब अध्यापक ने बच्चों को इतना बताया तो कक्षा के सभी बच्चों ने पूछा कि गुरुजी, हम स्वस्थ कैसे रह सकते हैं, आप हमें बताइए। अध्यापक ने फिर बोलना आरंभ किया, अच्छा स्वास्थ्य, अच्छा भोजन, नियमित जीवन, व्यायाम और सफाई पर निर्भर करता है। यानी जो हमारा स्वास्थ्य है वो किस पर निर्भर करता है? अच्छा स्वास्थ्य, अच्छा भोजन, नियमित जीवन, व्यायाम और सफाई, ये सभी चीजें हमें स्वस्थ रखती हैं। अच्छा, अब कौन बताएगा कि अच्छा भोजन किसे कहते हैं? तो बच्चों, अध्यापक ने जब इतना बताया तो उनसे फिर एक प्रश्न किया, अब ये बताइए अच्छा भोजन किसे कहते हैं? बच्चों ने तरह-तरह के उत्तर दिए, पर वे उत्तर ठीक नहीं थे। अध्यापक ने बताया, अच्छा भोजन वही है जो पौष्टिक, सादा, संतुलित और सुपाच्य हो, यानी पचने वाला हो। ठीक है, वही अच्छा भोजन होता है। बच्चों, कुछ लोग बाजार की चाट पकौड़ी या खुले में बिक रही वस्तुएं खाते हैं। ये सब बीमारी के घर हैं। अध्यापक ने बताया, बच्चों, जो चीज बाजार में बिकती है वह सब बेकार होती हैं, वे हमारे स्वास्थ्य को खराब करती हैं, हमारे स्वास्थ्य को, और बीमार भी करती हैं। इन पर मक्खियां बैठती हैं जो इन्हें गंदा कर देती हैं और रोगों के कीटाणु इन पर छोड़ देती हैं। तो जो मक्खी मच्छर भोजन पर बैठते हैं बच्चों, उन पर जो मक्खियां होती हैं वो रोगों के कीटाणु छोड़ जाती हैं। इसलिए बाजार की खुली वस्तुएं नहीं खानी चाहिए। भोजन को खूब चबा चबा कर खाना चाहिए। अधिक तेल, घी वाली, मिर्च मसाले वाली वस्तुएं हानिकारक होती हैं, उनसे बचना चाहिए। तो बच्चों, हमें एक तो बाहर का भोजन नहीं खाना चाहिए, दूसरा जब भी हम भोजन खाएं उसको चबा चबा कर ही खाएं और ज़्यादा घी, तेल, मसाले वाली वस्तुएं ना खाएं। स्वस्थ रहने के लिए दूसरा नियम है नियमित जीवन।
अब उसके बाद स्वस्थ रखने का जो दूसरा नियम है वो क्या है? नियमित जीवन। अब नियमित जीवन क्या है? हमें जल्दी सोने और जल्दी उठने की आदत डालनी चाहिए। ये आता है हमारा नियमित जीवन में। सुबह सवेरे उठकर घूमने अवश्य जाना चाहिए, इससे शरीर स्वस्थ रहता है। तो ये है आपका नियमित जीवन। तीसरी बात जिसका हमें ध्यान रखना चाहिए वह है व्यायाम। व्यायाम माने एक्सरसाइज। व्यायाम करने से हमारा शरीर निरोगी रहता है। प्रातःकाल सैर करना, खेलकूद, दौड़ना भागना, योगासन आदि अच्छे व्यायाम हैं। बच्चों ध्यान रखो, आलस्य हमारे शरीर का सबसे बड़ा शत्रु है। जो आलसी है वह कभी स्वस्थ नहीं रह सकता। स्वस्थ रहने के लिए प्रतिदिन स्नान करना, जीवन के सभी अंगों की सफाई करना भी अत्यंत आवश्यक है। हमें अपने नाखूनों को भी काटते रहना चाहिए, क्योंकि इनमें मैल भर जाता है जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। तो बच्चों, आपको रोज अपने शरीर को स्वस्थ करना चाहिए, रोज नहाना चाहिए और अपने सभी अंगों की अच्छी तरह से सफाई करनी चाहिए। दिन प्रतिदिन आपको अपने नाखून भी चेक करने हैं ताकि वो बड़े ना हो। बड़े होंगे तो उनमें मैल भरेगा और मैल भरेगा तो वही मैल हमारे मुंह में भोजन के द्वारा जाएगा। हमें खुली हवा में सांस लेनी चाहिए। सोते समय मुंह ढककर नहीं सोना चाहिए और सदा प्रसन्न रहना चाहिए। तो बच्चों, ये था आपका पार्ट नंबर एक। इसको आप बहुत ही ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे और याद करेंगे।